हेलो फ्रेंड्स, ये गाड़ी है Toyota Etios, Etios V X D top model. और ये जो गाड़ी है, इस गाड़ी में कुछ एक अलग चीज़ें मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। कई बार होता क्या है कि ऑफ कैमरा मेरे पास कुछ लोग ऐसे आते हैं, कुछ लोग मिलते हैं, कुछ जानने वाले या फिर कुछ ऐसे ही यूट्यूब के थ्रू। उनका कंसर्न सिर्फ इतना होता है कि सर एक बार गाड़ी चेक कर लीजिए कि गाड़ी के अंदर क्या कुछ प्रॉब्लम चल रही है या फिर प्रॉब्लम नहीं चल रही है, या फिर हमको कुछ काम कराना है, गाड़ी में कुछ ऐसा शेड्यूल है कि आपको लगता है ऐसा कराना चाहिए, तो वो हमको सजेस्ट कीजिए। मैं आपको वो सारी चीज़ें शेयर करूँगा जो कि मैं ऑफ कैमरा किया करता था, लेकिन इस बार वो ऑन कैमरा है। इससे आपको सीखने को भी बहुत कुछ मिलेगा, क्योंकि ये जो गाड़ी है, ये गाड़ी है सुल्तान सर की। लोगों को बताएंगे कि आपने ये Etios क्यों ली। और हाँ, एक और पॉइंट है नोट करने का कि ये सुल्तान सर ने जो Etios ली है ये सेकंड टाइम ली है। फर्स्ट टाइम इनके पास एक Etios थी, वो करीब एक लाख अस्सी हज़ार किलोमीटर इन्होंने चलाई और उसके बाद फिर से Etios ली क्योंकि Etios बंद होने वाली थी। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं वी एस सिक्स में जैसे अपग्रेशन हुआ तो ये Etios को इन्होंने बंद किया। इनको गाड़ी इतनी पसंद आई कि इन्होंने उसी समय दूसरी गाड़ी एक और ले ली ताकि मैं लॉन्ग टाइम तक इसको रख पाऊँ। तो उम्मीद है वीडियो का कुछ कॉन्सेप्ट आप लोग समझे होंगे। इस गाड़ी को मैं पूरा दिखाऊंगा और गाड़ी को चलाने के बाद मुझे क्या फील हुआ, और हाँ, अगर आपको कभी सेकेंड हैंड Etios मिलती है तो क्या क्या चीज़ होंगी मेजर जो आप इसमें चेक करेंगे, या फिर कुछ एक प्रॉब्लम्स जो इसके अंदर कंटिन्यू आती होंगी वो भी आपके साथ शेयर की जाएंगी। गाड़ी का एक्सपीरियंस पूरा शेयर किया जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो।
पहले मैं आपको गाड़ी दिखा देता हूँ पूरी बाहर से कि कैसी दिख रही है। गाड़ी में अभी तक कोई ऐसा पेंट वगैरह कुछ नहीं हुआ है। इंटीरियर इंटीरियर इन्होंने पूरा साफ रखा हुआ है, पूरा स्टॉक है, जैसा था वैसा रखा है। सिर्फ ये सीट कवर वगैरह इन्होंने लगवाए हैं और बाकी चीज़ गाड़ी अंदर से पूरी साफ है। एक चीज़ और, गियर लीवर, ये देखिए गियर लीवर अभी फोर्टी टू थाउजेंड में कितना घिसा है ये पहचान सकते हैं यहाँ से। और साथ ही हैंडल वगैरह पे, इंटीरियर पे ऐसा कोई स्क्रैच नहीं है या फिर कोई ज़्यादा घिसावट नहीं है। फोर्टी टू थाउजेंड किलोमीटर ये रन कर चुकी है गाड़ी। और इसके ब्रेक पैडल ये देख रहे हैं आप, ब्रेक पैडल इतने घिसे हैं और क्लच पैडल इतना घिसा है। फोर्टी टू थाउजेंड में इतना घिसा है, इसके अलावा आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। एक बार इंजन बे आपको दिखाता हूँ, इंजन बे की कंडीशन क्या है, और साथ ही इंजन का साउंड भी आप लोग सुनेंगे। साउंड सुन के भी एक अंदाज़ा होता है कि हाँ गाड़ी कितनी चली होगी।
ये है नॉइज़।
सुल्तान सर थोड़ा सा कूलेंट टॉप अप कर लीजिए।
कंप्लीट है सर, इतना ही रखने के लिए बोला है।
इतना ही बोला है। लेवल कहाँ है?
लेवल यही है,
लो है।
लो है।
हाँ ये देखिए ना, ये लो और ये फुल, अभी लो लेवल से नीचे जा रहा है। चलिए है ना, टॉप अप कर लिया, करवा लीजिएगा वहीं से एजेंसी से, क्योंकि अगर ये लो रहेगा ना तो फिर थोड़ा सा इशू रह सकता है।
ये इंजन में थोड़ा सा आपको गंदा दिख रहा होगा, लेकिन ये गंदा अलग मैटर है, आप समझ रहे हैं ना। ये गंदा सिर्फ डस्ट वगैरह लगी हुई है, इंजन को इतना क्लीन नहीं किया गया है, लेकिन वैसे ये इंजन साफ है। इंजन साफ का मतलब इंजन ओरिजिनल है। देख रहे हैं एक एक पॉइंट पे निशान लगे हुए हैं, यानी कि क्लैंप कभी खोला नहीं गया है। एक एक क्लैंप बिल्कुल ओरिजिनल है, बोल्ट की फिटिंग और सारा काम इन्होंने वर्कशॉप पे, ऑथराइज वर्कशॉप पे कराया है।
सुल्तान सर ये एयर फिल्टर क्लीन करते हो आप?
मैं नहीं करता क्लियर, नहीं।
करते ही नहीं हो? हाँ, वैसे कर लेना चाहिए बीच बीच में ना, जैसे गाड़ी वही खोलती है,
ये कंपनी ही मेरे को कभी आज तक इसका ज़रूरत पड़ी नहीं कि एयर फिल्टर की वजह से कोई प्रॉब्लम हुई हो गाड़ी में।
पड़ी नहीं। नहीं प्रॉब्लम नहीं आती इससे। पता है क्या होता है, गाड़ी जैसे चल रही होती है ना, आप बीच में हज़ार पंद्रह सौ किलोमीटर पे अगर इसको क्लीन कर लोगे ना तो आपको फ़ायदा ये मिलेगा कि गाड़ी का माइलेज इंक्रीज़ होगा, इंजन पूरा स्ट्रेस में नहीं रहेगा, खुल के चलेगा। क्योंकि जैसे एटमॉस्फेयर में हम लोग गाड़ी चलाते हैं ना, डस्ट वगैरह ये सारी चीज़ें फिल्टर में ट्रैप होती हैं।
ओके
अब इंजन को जब एयर चाहिए होती है तो वो यहाँ से शक करता है।
ओके
जितना ज़्यादा चोक फिल्टर होगा उतनी ज़्यादा प्रेशर हमारे टर्बो को लगानी पड़ेगी, इतनी ज़्यादा ताकत लगानी पड़ेगी, पावर उतनी अच्छी मिल नहीं पाएगी।
ओके
और जब ये क्लीन होगा, जैसे हमारी नाक खुली होती है वैसे ही नाक खुली रहेगी तो फिल्टर एकदम क्लीन, फटाफट अंदर एयर जाएगा।
जी जी। चलिए, अब आपने एक नई चीज़ मेरे को अच्छी चीज़ बताई है, तो मैं ज़रूर इस पर ध्यान दूंगा और ख़ुद इसको क्लीन करने की कोशिश करूंगा।
हम्म करना चाहिए। छोटे क्या होता है ना कि थोड़े बहुत डी I Y जो होते हैं ना, जो हमारे हाथ से ही होते हैं, वो चीज़ हम लोग कर सकते हैं कर सकते हैं और उससे हमारी गाड़ी का ना काफ़ी फ़ायदे भी मिलते हैं। बहुत लोगों को फ़ायदा मिलता है, मुझे भी मिलता है, ऐसी बात नहीं है। छोटे छोटे पॉइंट्स होते हैं।
नहीं, आपने बताया है तो
गाड़ी देखो जैसे रहती है ना, हमको गाड़ी एक इंसान की तरह रखते हैं, फैमिली मेम्बर की तरह, है कि नहीं।
जी रखते तो वैसे ही हैं सर।
अपने अपने फैमिली मेम्बर है तो उसके लिए भी हम ध्यान रखते हैं ना कि यार कपड़े इसके साफ़ पहना देते हैं, चलो इसका ये चीज़ साफ़ कर देते हैं। तो इसी हिसाब से फ़िल्टर विल्टर ना ये सारी चीज़ें हमको क्लीन करनी चाहिए। सर्विस सेंटर वाले का क्या है ना, वो अपने हिसाब से बताएंगे। आपका काम क्या है, काफ़ी चला लेते हैं गाड़ी वगैरह?
जी, मेरे प्रोजेक्ट्स रहते हैं बाहर के, मेरा फैब्रिकेशन का काम है इंडस्ट्रीज़ में, कंपनीज़ में।
अच्छा अच्छा,
तो मेरे राजस्थान के टूर्स रहते हैं, उत्तराखंड में काफ़ी जगह, देहरादून, हरिद्वार, रुद्रपुर में डेली गाड़ी से ही अपनी कंपनीज जाता हूँ आज।
मतलब एक तरह से गाड़ी को पूरा यूटिलाइज़ किया है आपने, है ना?
बिल्कुल सर, जो मेरी पहली गाड़ी थी दो हज़ार तेरह में ली थी जी, उसको एक लाख अस्सी हज़ार किलोमीटर चला दिया था जी, कंटिन्यू।
हाँ, तेरह में कितना चला दिया था उसको? एक लाख अस्सी हज़ार चला के फिर बेच क्यों दिया लेकिन?
बेची इसलिए क्योंकि ये बी एस सिक्स में इसको अपग्रेड नहीं कर रहे थे, तो बी एस फोर में ही मैंने इसको दो हज़ार उन्नीस में परचेज किया इस गाड़ी को और उसको सेल कर दिया ताकि मैं इसको चार पाँच साल और सकूँ।
अच्छा हाँ, ये बात, ताकि और चला पाऊँ।
जी जी, yes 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 yes, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
इसका मतलब ट्रू लवर है आप Etios के, true lover. मतलब रखनी है तो ये रखनी है तो बंद होने से पहले ले लूँ। कुछ लोग ऐसे डर जाते हैं ना, जैसे साहब गाड़ी बंद हो रही है तो अब ये नहीं लेनी है गाड़ी, अब ऐसा कुछ नहीं है आपके साथ।
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, गाड़ी तो वही है जी।
राइट राइट। नहीं गाड़ी वैसे वाकई में अच्छी है, नो डाउट, गाड़ी चलने में भी अच्छी है। Etios को आपने देखा होगा टैक्सी वालों को आपने देखा होगा बहुत यूज़ करते हैं माइलेज की वजह से।
जी जी जी, टैक्सी में बहुत यूज़ करते हैं, माइलेज की वजह से, स्पेस की वजह से।
टैक्सी वालों का क्या होता है ना, ऐसी गाड़ी चुनते हैं वो उठा के कि जो उनको पैसे कमा के भी दे, खर्चा ना मांगे।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो उसी तरह से आपका भी काम लगभग इतना है कि इतनी रनिंग कर ही ले रहे हो तो फिर इसीलिए प्रेफर किया चलने में।
तो हमने बिल्कुल, मेरी रनिंग ज़्यादा थी इसलिए मैंने इसको प्रेफर किया। और स्मूथ है गाड़ी चलाने में, काफ़ी स्मूथ है गाड़ी।
माइलेज वैसे कितना निकाल लेते हो आप?
माइलेज ट्वेंटी प्लस देती है हाईवे पे, twenty two twenty plus आराम से देती है।
Twenty plus, वेरी गुड. और लोकल वगैरह जैसे चल रहे हो तो एटीन प्लस, बहुत बढ़िया।
लोकल में भी एटी प्लस देती है, एटीन प्लस। यस
इंजन की नॉइस से कई लोगों को ऐसा रहता है ना, जैसे कि इंजन हल्का सा नॉइस ही बाकी गाड़ियों के मतलब हिसाब से अगर देखा जाए तो इतना रिफाइन ऐसा लगता नहीं है उन लोगों को, ऐसा कहते हैं वाइब्रेशन और इंजन की नॉइस आती है ऐसा, तो आपका आती है कभी?
जी सर, वाइब्रेशन तो इतनी नहीं, लेकिन हाँ नॉइज़ है, लेकिन वो लोकल में ही पता चलती है। जब आप लॉन्ग रूट पे चल रहे हो तो वॉइस पता ही नहीं चलेगी, आपको लगेगा कि गाड़ी स्टार्ट है या नहीं है।
हम्म,
बहुत मतलब स्मूथ एक्सीलेटर चलता है और गाड़ी पता ही नहीं चलता है।
चलता है।
आप जितना एक्सीलेटर लेना चाहते हो ना ले सकते हो, वो आपके ऊपर पावर होनी चाहिए कि कितनी गाड़ी दौड़ा सकते हो।
कितनी दौड़ा सकते हैं?
लेकिन ये बहुत साइलेंट हो जाती है।
साइलेंट मतलब लॉन्ग चलेगी तो साइलेंट रहती है।
जैसे और भी गाड़ियाँ, मैंने इसके अलावा और भी गाड़ियाँ चलाई हैं, अगर मैं रफ चलाऊंगा तो उनके इंजन का साउंड चेंज हो जाता है।
हम्म, हाँ अच्छा, यानी कि जोर लेते समय ऐसा लगता है हम्म वाली नॉइस।
ले जी जी हाँ, जब वो कभी स्टार्ट करेंगे रुक के कहीं पे तो लगता है कि इसके इंजन में लोड पड़ा है और इसके इंजन का साउंड बढ़ गया है।
हाँ हाँ हाँ, लोड पड़ रहा है। हम्म,
लेकिन जब ये लॉन्ग रूट पे चलती है, जब इसको खूब खींच के चलाया जाता है तो इसका इस इंजन वाकई में साइलेंट हो जाता है।
बिल्कुल, यानी कि सेटिस्फाइड हो आप इससे, है ना?
बिल्कुल जी, बिल्कुल बहुत सेटिस्फाइड हूँ मैं।
बिल्कुल परफेक्ट तरीके से चलाया भी है।
तो चाहता हूँ कि टोयोटा,
तो एक बार सुल्तान सर इसको हम चला के देखें।
बिल्कुल सर आप चलाइए।
नाम से सुल्तान, वैसे नाम से और डील डॉल से भी आप सुल्तान ही लगते हैं।
नहीं नहीं बिल्कुल सर, चलाइए चलाइए।
<laughs> बंद कर लें बोनट।
हाँ हाँ,
तो एक बार अब हम चला के देखते हैं गाड़ी में क्या क्या चीज़ें हैं, क्या रिकमेंडेशन है, क्या कैसा क्या कह रही है गाड़ी। कई बार क्या होता है ना, गाड़ी बात करती है। मैं ऐसा लोगों से कहता हूँ तो लोग हंसते हैं, बस ज़रूरत है हम समझ पाएँ कि गाड़ी क्या कहना चाह रही है।
हाईवे पे चलती।
हाँ, स्टार्टिंग में थोड़ी सी कि वो एक रहती है नॉइस, है नहीं,
हम्म, स्टार्टिंग में रहती है थोड़ा।
जब आर पी एम ऊपर आ जाते हैं।
हम्म, फिर साउंड कम हो जाता।
हम्म, थोड़ा सा ऐसा ना भारी भारी सा फील आता है इसमें, है ना? मारुति की गाड़ियाँ अगर आप चलाते हो ना तो ऐसा लगता है कि ऊपर उठ के चल रही हैं।
नहीं, वो ज़्यादा चलती भी नहीं है।
हम्म, तो उस लॉन्ग ड्राइव में जो आप बता रहे थे, लॉन्ग ड्राइव किया आपने,
जी, मेरी एक वही लॉन्ग ड्राइव रही है सबसे।
काफ़ी लंबी हो गई ना, तीन साढ़े तीन हज़ार किलोमीटर आना जाना, सिंगल, कोई साथ में ऐसा ड्राइव करने वाला नहीं।
जी जी, और वो भी सिंगल। सिंगल, कोई साथ नहीं, कोई नहीं। बोला ना मैंने आपको, मेरे को अर्जेंट में आना था।
हाँ, नींद वींद नहीं आई?
नहीं नहीं, कुछ खाया ही नहीं तो नींद कैसे आ जाएगी?
<laughs> और
नींद तो कुछ खाने के बाद आएगी ना, बस जब बॉडी में कुछ अच्छा अच्छा भारी भरकम भोजन जाएगा तो नींद आएगी।
हाँ, तब आएगी।
तो मैंने कुछ ऐसा भारी भरकम भोजन किया ही नहीं। मेरे पास लिक्विड लिक्विड था, मिल्क था।
कुछ पिया होगा? मिल्क, अच्छा मिल्क पीते हैं, अरे वाह।
हाँ, मिल्क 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 बहुत पसंद है, तो मिल्क के साथ ही पूरी ड्राइव की मैंने, पुणे से लेके रुद्रपुर तक, और बाईस घंटे में मैंने गाड़ी लगा दी थी रुद्रपुर में।
हम्म हम्म हम्म, यहाँ
जी
पिकअप वगैरह पर तो ठीक है गाड़ी का, मतलब कहीं से कहीं तक कोई ऐसा इशू नहीं है।
पिकअप बहुत अच्छा है,
लेकिन हाँ, वो वाला जो नॉइस वाला वो चीज़ है ना, वो आपने पता है क्या किया, उसको कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया, उसके साथ कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया आपने।
कोई इशू नहीं। हाँ, मैंने कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया।
ये छोटी छोटी चीज़ें ना समझने की होती है और थोड़ी अक्लमंदी की होती है।
अब मैं जी सर, अब मैं नॉइज़ की वजह से इतनी बढ़िया गाड़ी को अगर स्टार्टिंग में ही खो देता तो शायद मैं आज मेरे पास ये गाड़ी नहीं होती, कोई और होती, और शायद मैं तीन चार गा, पाँच छः गाड़ियाँ बदल चुका होता।
हाँ, ये गाड़ी नहीं बहुत आपका पर्पस था गाड़ी को रखने का, बिजनेस काम करना है ना, और अगर दिखा, हाँ
जी, सिर्फ बिजनेस के लिए लेता, फिर बेचता, मैं फिर सेकंड हैंड लेता, दिखावा ही करना था तो
सही बात है। अच्छा, अगर आप अगर किसी को सजेस्ट करें कि सेकंड हैंड गाड़ी में अगर कोई Etios ले तो कैसा रहेगा?
तो बहुत अच्छा रहेगा। गाड़ी चेक करके फर्स्ट ऑनर रहे गाड़ी, फर्स्ट ऑनर ने भले उसको डेढ़ लाख दो लाख किलोमीटर क्यों ना चला दिया हो, अगर वो फर्स्ट ऑनर है तो आप उसकी गाड़ी ले सकते हो।
अच्छा रहेगा। हम्म हम्म
चला रहा है।
ले सकते। आपने पिछली जो गाड़ी बेची वो कितने की बेची थी?
वो मैंने तीन लाख बीस हज़ार रुपये की बेची थी
तीन लाख बीस हजार में। और वो मॉडल कौन सा था?
दो हज़ार तेरह, वो सॉरी सॉरी हाँ दो हज़ार तेरह जी।
दो हज़ार तेरह का मॉडल था। तेरह का मॉडल था, आपने बेचा उसको कौन से सन में?
मैंने दो हज़ार उन्नीस लास्ट में, हाँ मतलब बीस में ही समझो आप, बीस में बिकी थी वो, छः साल के बाद।
उन्नीस उन्नीस में, यानी कि लगभग छः साल करीब चलाने के बाद आपने तीन लाख बीस हज़ार में बेच दिया।
जी जी।
और उस समय उसकी कीमत क्या रही होगी जब आपने ख़रीदा था उसको? तो
उस वक्त मैंने उसको ख़रीदा था साढ़े सात लाख रुपए का।
तो लगभग फिफ्टी परसेंट रीसेल वैल्यू भी अच्छी मिल गई आपको, है ना?
जी जी, सात साल में इतनी वैल्यू मिल गई, बहुत बड़ी बात है।
मीटर ओरिजिनल रख के बेचा था, बैक करके बेचा था?
बिल्कुल ओरिजिनल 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 सर।
बिल्कुल फैक्ट।
और वो
सर्विस कराते तो इंजन ऑयल कहाँ से वो लोग अपना ही डालते हैं, टोयोटा का अपना डालते हैं,
वो लोग अपने ही डालते हैं, सब कुछ अपने ही करते हैं। मैंने अभी तक बाहर से उस गाड़ी की भी सर्विस कभी नहीं कराई।
कुछ भी नहीं कराया कभी?
नहीं,
कूलेंट वगैरह चेंज का रिकमेंडेशन उन लोगों ने कुछ भी नहीं दिया।
कुछ नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं नहीं। इस गाड़ी के अंदर यही क्वालिटी है, एक लाख नब्बे हज़ार रुपये, एक लाख नब्बे हज़ार रुपये कूलेंट चेंज होता है पहला।
एक लाख नब्बे हज़ार रुपये
जी, गियर ऑयल लाइफ टाइम है।
गियर ऑयल लाइफ टाइम, यानी चेंज ही नहीं होना है, खर्चे ही नहीं है, मतलब एक तरह से कम खर्चे वाली गाड़ी कह सकते हैं इसको।
जी, तो इसमें कोई ऐसे खर्चे हैं ही नहीं, खर्चे ही नहीं है कि आपके सर्विस पे गए। बिल्कुल सर, बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन थोड़ा सा एक हार्ड फील जो आता है ना, हार्ड वाला फील है ना, वो हार्ड वाला एक फील है।
जी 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 जी,
हम्म अभी सर्विस कितने दिन पहले कराई इसकी?
आपको यूज़ करनी है चलानी। सर चालीस हज़ार रुपये ही चलाई।
चालीस हज़ार रुपये भी दो हज़ार ही चली यानी कि सर्विस कराने के बाद, इसीलिए यानी कि ऐसा कुछ परफॉर्मेंस में कुछ दिख नहीं रहा है।
जी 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 जी।
कूलिंग भी इसकी अच्छी है है ना?
सर कूलिंग का तोड़ नहीं है इसका,
थोड़ा सा कुछ ऐसे वाइब्रेशन डैशबोर्ड पे नहीं आ रहा ऐसा?
कोई सिक्का गिर गया इसके अंदर?
अच्छा, कभी ऐसा कोई पेंट वेंट की नौबत आई इस पर? कभी कभी नहीं आई।
नहीं, उस गाड़ी में भी नहीं, वो भी ओरिजिनल बेची मैंने।
अच्छा, पूरी।
जी।
और कोई ऐसा पिन पॉइंट जो आपको कभी लगा हो, कभी इरिटेट किया हो, या कभी लगा हो कि ये और होना चाहिए था यार, ये चीज़ तो कुछ अलग होनी चाहिए थी?
ऐसी सर अभी तक इतने साल में मेरे सामने कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं आई कि मैं उस इस गाड़ी के लिए उस प्रॉब्लम के लिए दोबारा मैं शोरूम पे गया हूँ, सर्विस सेंटर पे गया हूँ, नहीं ऐसा कुछ नहीं आया।
हाँ, अच्छा, ऐसा कोई नहीं है, मतलब कोई ऐसा आ, सुनी हुई कोई अफवाह भी नहीं है ना।
नहीं, कोई नहीं, कोई अफवाह नहीं।
तो फिलहाल जैसा कि मैंने गाड़ी को ड्राइव किया, गाड़ी को चलाने के बाद मुझे ऐसी कोई दिक्कत ऐसी लगी नहीं कि अभी रिसेंट में ये कुछ काम मांग रही हो। कोई ऐसा काम मांग नहीं रही है, गाड़ी बिल्कुल स्मूथ चल रही है। क्योंकि क्या है ना, सिर्फ फोर्टी टू थाउजेंड चली हुई है और फोर्टी टू थाउजेंड में कुछ भी गाड़ी में ऐसा कुछ बिगड़ता नहीं है। और भाई साहब ने सबसे बढ़िया काम ये किया है कि इसको ऑथराइज वर्कशॉप पे लेके जाते हैं, ऑथराइज वर्कशॉप पे सारा काम कराते हैं, है ना।
जी, सारा काम हल्द्वानी।
और कुछ एक्स्ट्रा ये लोग ये लोग लेते नहीं है। बाकी गाड़ी आपकी भाई साहब चलने में बिल्कुल परफेक्ट है, ए सी वगैरह कूलिंग वूलिंग सब परफेक्ट है।
बिल्कुल सर,
बाकी आपकी गाड़ी में ऐसा कुछ दिक्कत है नहीं जो मुझे दिखे।
बिल्कुल सर
तो सुल्तान जी बहुत बढ़िया रहा एक्सपीरियंस, आपने शेयर किया। बाकी मैंने भी गाड़ी को चला के देखा, गाड़ी में कहीं से कहीं तक मुझे कोई नहीं प्रॉब्लम लगी। हाँ, एक थोड़ा सा नॉइस वाला जो इशू है, लोग कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हैं, हाँ कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हैं तो कर सकते हैं।
जी। लेकिन वो नज़र नज़रअंदाज करने वाला वो है, कोई ज़रूरत नहीं है उसकी।
बाकी अगर कुछ मुझे रह गया हो पूछने के लिए तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं। और अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.